वेल्कम टू तनवीर गॉट पॉम मै चैनल आज हम आपको बताएंगे बक्रे और बक्री के बदनीवे धील यह जू हो जाने से बक्रे और बक्री बहुत पर्शानी में रहते हैं अपने बदन को बार-पर बहुत मोच्ते का आज हम आपके लिए बहुत ही बहुतरीम पॉडर ह हम आपको दिखाएंगे देखिए यह है बहुत ही अच्छा पॉडर है यह नगदीश से दिखा दीजे बहुत ही यह आपको बीच भंडार में आपको मिल जाएगा जहां भी बीच की दुकान हो वहाँ पे जाए आप बोले हिंडॉल पॉडर दे हमें यह पॉडर आपको बकरे और बकरी के लिए बहुत ही बाइतरीन चीज है देखिए इसमें धील जो भी आपके बकरे बकरी को हो तो आप यह पॉडर लगाए एक से दो दिन के अंदर अंदर जितने भी धील जूए होगे सब मर के गिर जाएंगे आज हम आपको दिखाएंगे देखिए हम कैसे लगात चलिए वीडियो स्टाट करते हैं आपको दिखाएंगे कि पॉडर लगाना कैसे हिंडोल बॉडर देखिए सबसे पहले इस देखिए यह पॉडर कैसा होता है देखिए ऐसा होता है इसको हात में ले ले अच्छे से उसके बाद अपने बकरे का बदन में देखिए बहुत ही कि पूरे हर एक जगहा पर पैचे करके लगाए कि चमड़े के अंदर चले जाए सब पॉडर हाथ में लेले के अच्छे से लगाए अभी हम दिखाएंगा आपको सब भी बकरी को भी लगाना है अभी हमें अधाए इस दूह हो जाने से बकरे बदन वी नहीं लगता है बकरी बहुत भी परसान रहती अपने बदन नोस्त दे रहती है अभी मेरा बकरा को जह्यादा नहीं हुआ हलका हुआ था इसलिए फस्कe लगाएंगे और दिखाएंगे अपनी बकरी को भी लगाना है तो इसको भी दिखाएंगे आपको अराम से वैसी लगाना है पूरा रगडड़ के इस सब जितने भी है पॉडर अंदर जा रहा है अग आपकल तक हम दिखाएंगे एक बगरी के लिए बधक रहे सब बखर नहीं लंगाना वो सकती Tammy कि बहुत ही अच्छा पॉर्डर है कि इसके पास ने लगाना है मुझ के पास मत लगाईएगा बाकी हर एक जगह पे पूछ में उधर उधर बाल जहां जाना है वहाँ हाथ गुसा गुसा के अच्छे से लगा दे है अब कर्क्री को अगर होता है तो सभी बागाना पाता बहुत ही दिक्कत होती है अब अच्छे पैंपसे ना हो बकुरी का फिर थे वह दिक्कत ना आ पर बूट चेटे के जितने वी जो घिरेगा इसका वह भी मर जाएगा देखे बखरी इस अच्छे से लगा रही है अभी कि एका करके सभी बखरी को लगाया पराम से धीरे-धीरे करके कि बगरी को दिक्कत भी ना हो आप आप अच्छे से लग जाए है अभी धिरे-धिरे हम सब बगरी को लगाएं एक अब पीट के पास जरूर से दे जितना भी ही हम इसे भी जूए हैं पूझ के बाइगे कि अच्छे से भी लगा दिए कि वाइट वाली जो बीटल है मेरा उसका भी लगा रहे कि वाइट वाली बीटल को भी लगा रहे सब को लगा देंगे कि इसी बक्री में भी थोड़ा बहुत भी हो कि अभी इतना पॉड़र बचा हुआ है अभी अपने फार्म पर छीट देंगे यह पूरा टोटल कि फार्म पर जितने भी किटानों धील होंगे वह सब भी सब मले जाएंगे विदेगे फारं पर भी छीट रही हैं तो अपने फारं पर भी जहां पर बगरी रखते हो वहां प अब अब जाएं पॉर्डर अलका अलका आएं से अब भी तुने अब हुआ है कि अब जगा कोने कोने में अच्छे जीटे पॉर्डर कि अब अब को ठेकिन के अब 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 बीद हम पूरा फोंप अपने चाहिए पॉडरर जाएंगे और अभी आच्छे चीट तीया है उसके बाद पर फ़िए को और बगरी को आपको नहलाना नहीं है यह पॉडर लगागे छोड़ देना है दो से तीन दीन तक यह पॉडर फुद ही जाड़की गिर जाएगा आपको समझ में भी नहीं आगा पर आप एक से दो दिन के अंदर अंदर देखिएगा एक भी धील और जुए आपके बगरी मे नहीं दिखेगा वीडियो अच्छा लाएं तो लाइक करें और शेयर करें मेरी वीडियो को और बलाइकन दबा दे कि आने वाली हर वीडियो आपको इसी तरह मिलती रहें मिलते हैं नेक्स वीडियो में अल्ला आपीस